नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश Dudani एडवोकेट आज आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ लुकआउट notice या फिर लुकआउट सर्कुलर के बारे में, जिसे शॉर्ट में एलओसी भी कहते हैं। दोस्तों, ये एलओसी होती क्या है, कब जारी होती है, क्यों जारी की जाती है, आज इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, एलओसी जो है कभी भी क्रिमिनल केस में जब कोर्ट को या फिर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को ऐसा लगता है कि जो अभियुक्त है वो भाग सकता है या फिर उस केस में वो ऑलरेडी भाग चुका है, इन दोनों ही कंडीशन में अभियुक्त के खिलाफ जो है एलओसी जारी की जाती है। एलओसी जारी करने का मतलब ये है कि मान लीजिए अगर कोई अभियुक्त देश छोड़ के भाग रहा है, विदेश में जाना चाह रहा है, तो उसे भारत के किसी भी एग्जिट पॉइंट पे, चाहे वो बंदरगाह हो या एयरपोर्ट हो या फिर कोई भी ऐसा चेक पोस्ट हो जहां से विदेश भागा जा सके, उस तरह के किसी भी पॉइंट के ऊपर में इमिग्रेशन जो अधिकारी होते हैं वो उस व्यक्ति को पकड़ सकते हैं। और इसी तरह से अगर वो व्यक्ति ऑलरेडी भाग चुका है और वो किसी दूसरे रूप में अगर इंडिया में, भारत में आना चाह रहा है, तो उसे जो ही वो एयरपोर्ट पे या फिर पोर्ट पे या फिर जो एंट्री पॉइंट है वहाँ पे आता है तो उसे इमिग्रेशन जो अधिकारी है वो उसे पकड़ सकते हैं। दोस्तों, अब जो एलओसी का जो सर्कुलर जो जारी किया जाता है वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा, जहां पर सेक्रेटरी लेवल का जो अधिकारी है वो इसे ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर जो है अगर स्टेट लेवल है तो जॉइंट सेक्रेटरी लेवल का जो अधिकारी है वो इसे जारी करने के निर्देश दे सकते हैं। और दोस्तों, अगर इसको जारी कर दिया जाता है तो फिर जो है एसपी और डीसीपी लेवल के जो अधिकारी हैं वो अपने सिग्नेचर द्वारा इसे जो है प्रेषित करते हैं, यानी इसको जारी कर सकते हैं। वैसे दोस्तों, इसकी जो पीरियड लिमिटेशन की है वो अगर एक बार ये जारी हो जाता है तो एक साल तक जो है इफेक्ट में रहता है, लेकिन अगर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी इसको दोबारा से री इशू करवाना चाहे तो भी ये री इशू किया जा सकता है और इसका जो टाइम है वो एक्सटेंड किया जा सकता है। जनरली दोस्तों ऐसा देखने में आता है कि सीबीआई, इंटरपोल, डीआरआई, ईडी, इस तरह एनआईए, इस तरह की जो एजेंसियां हैं वो अपने केसेस में अगर उनको ऐसा लगता है कि अभियुक्त या तो देश छोड़ के भाग चुका है या फिर देश छोड़ के भागने की तैयारी में है, इन दोनों ही कंडीशन में जो है वो कोर्ट से रिक्वेस्ट करते हैं और कोर्ट उनकी रिक्वेस्ट पे कॉग्निजेंस लेते हुए एलओसी जारी करने का ऑर्डर कर देती है। दोस्तों, एलओसी जारी होने के बाद में अगर अभियुक्त देश छोड़ के भागते समय पकड़ा जाए या फिर देश में इन करते समय पकड़ा जाए, उन दोनों स्थिति में जो है उसे पकड़ा जा सकता है। और जो इमिग्रेशन के अधिकारी होते हैं उनके पास में दोस्तों उसकी पूरी डिटेल होती है। अब जो एलओसी जो जारी किया जाता है उसका एक फॉर्मेट होता है और उस फॉर्मेट के तहत ही सारी डिटेल्स भरनी ज़रूरी होती है। उसमें उसकी पूरी की पूरी जो डिटेल्स है, एड्रेस, नाम वगैरह सारा भरा जाता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि जो भी अभियुक्त है जिसके खिलाफ ये जारी किया जा रहा है, उस अभियुक्त की तीन ऐसे आइडेंटिफिकेशन मार्क्स होने भी बहुत ज़रूरी है, जिससे कि वो इमिग्रेशन अधिकारी उसको देन एंड देयर जो है उसको आइडेंटिफाई कर सके। यानी कि जो डिटेल्स भरी जाती है फॉर्म में, उसके अलावा उस अभियुक्त के तीन आइडेंटिफिकेशन मार्क्स भी जो है उसमें भरने पड़ते हैं उस फॉर्म के अंदर में। दोस्तों ये था एलओसी के बारे में एक छोटी सी जानकारी। अगर मेरी ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। नमस्कार, धन्यवाद।